और खबर बालाघाट से है, जहां पर बालाघाट के बीजेपी नेता और पूर्व सांसद Bodh Singh Bhagat ने Congress का दामन थाम लिया है। भोपाल Congress कार्यालय में प्रदेश Congress अध्यक्ष Kaml Nath ने उन्हें Congress की सदस्यता दिलाई है। बता दें कि बालाघाट जिला अधिकतर सीटों पर जीत हार में निर्णायक भूमिका निभाता है। इसे देखते हुए Bodh Singh Bhagat के Congress में शामिल होने को बड़ा झटका माना जा रहा है। इसके अलावा सुमित चौबे और राजेश पटेल ने भी सैकड़ों समर्थकों के साथ Congress में प्रवेश कर लिया है। INH 24x7 से बातचीत के दौरान पूर्व सांसद Bodh Singh Bhagat ने कहा है कि वह पूर्व सीएम Kaml Nath से प्रभावित होकर Congress में शामिल हुए हैं। उन्होंने कहा है कि अगर पार्टी ने मौका दिया तो वह चुनाव भी लड़ सकते हैं।
बीजेपी से Congress में नेताओं के आने का दौर जारी है। पूर्व सांसद जो है Bodh Singh Bhagat जी हमारे साथ हैं। सर, क्या कारण रहा Congress में आने का, बीजेपी छोड़?
मैं Congress की रीति नीति से प्रभावित होकर के, खासकर मैं प्रदेश में Kaml Nath जी की जो सरकार अल्प समय में जो सरकार रही उनकी, और उन्होंने जो काम करके दिखाया उससे प्रभावित होकर कर उन पर भरोसा किया जा सकता है। Kaml Nath जी जो बोलते हैं वो करते हैं।
नाराजगी क्या रही बीजेपी?
नाराजगी यही है कि वो भटक गई है, वहाँ जनता का हित नहीं हो रहा है, किसानों का हित नहीं हो रहा है, सरकारी कर्मचारियों का हित नहीं हो रहा है वहाँ, और प्रदेश कर्ज के बोझ से लद रहा है, जबकि अभी तक उबार देना था कर्ज को, लेकिन आज नहीं देख रहे हो, सब जमीनें बेच रहे हैं और सरकार चला रहे हैं, जिससे प्रदेश का आगे चलकर प्रदेश दिवालिया हो जाएगा। यदि बचाना है तो मैं तो प्रदेशवासियों को मेरा अनुरोध है, निवेदन है कि इस बार पूरे प्रदेश में भाजपा का सफाया करो और Congress की सरकार बनाओ, Kaml Nath जी की सरकार बनाओ।
तो क्या आप Congress से लड़ेंगे चुनाव, ऐसा बोला गया Congress?
पार्टी जिम्मेदारी देगी या प्रत्याशी बनाती है, उनके आदेश का पालन होगा।
साफ तौर पर Bodh Singh Bhagat का कहना है कि वो Kaml Nath से प्रभावित होकर Congress में शामिल हुए हैं और अगर पार्टी उन्हें जिम्मेदारी देती है तो वो चुनाव भी लड़ेंगे और Congress को जिताकर लेके आएंगे। कैमरामैन सनी के साथ INH 24x7 के लिए भोपाल से दिनेश शुक्ला।